Hello everyone, welcome to Kiara success shot. Kiara success shot में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। एक महत्वपूर्ण सूचना है जो कि है यूपी ट्रिपल एस सी यानी कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग से। आप देख सकते हैं कि एक नोटिस आपको दिख रही होगी स्क्रीन पर जो कि आज ही की दिनांक की है, यानी कि 13 दिसंबर 2022 की। और ये जो नोटिस है वो 2016 की एक भर्ती की नोटिस है। इसे मैं एक बार पढ़ के पूरा जो भी सूचना है वो सारा जो है आपके सामने रख दे रही हूँ। जो भी बच्चे इस भर्ती से संबंधित हैं उनके साक्षात्कार के लिए एक नोटिस जारी की गई है। ज़रूर से इस वीडियो को शेयर करिएगा क्योंकि इतनी पुरानी भर्ती है कि कई सारे लोग जो है शायद अब इसे जो है ध्यान भी ना दें। ठीक है, चलिए, तो जो सूचना है वो कुछ इस प्रकार है कि आयोग के विज्ञापन संख्या अठारह पाँच दो हज़ार सोलह सीधी भर्ती सामान्य चयन 2016 के अंतर्गत विज्ञापित निदेशक प्राविधिक शिक्षा कानपुर के नियंत्रणाधीन कर्मशाला अनुदेशक फिटिंग ऑब्लिक प्लम्बिंग के कुल चौवालीस पदों, जिसमें से आपका अनारक्षित 27, अनुसूचित जाति के आठ, अनुसूचित जनजाति के शून्य पद, अन्य पिछड़ा वर्ग के नौ पद, क्षैतिज आरक्षण श्रेणी के अंतर्गत महिला श्रेणी हेतु आठ पद, भूतपूर्व सैनिक के दो पद और विकलांगजन के एक पद के सापेक्ष शॉर्टलिस्टिंग की कार्यवाही के उपरांत कुल 180 आवेदकों का प्रश्नगत पद हेतु साक्षात्कार उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग तृतीय तल पिकअप भवन विभूतिखंड गोमती नगर लखनऊ स्थित कार्यालय में निम्नलिखित कार्यक्रम के अनुसार आयोजित किया जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि इस 80 आवेदकों के लिए जो है, जो 180 जो शॉर्टलिस्टिंग हुई थी उसमें 180 लोगों को ऐसा है जो चुना गया है और उनका जो है साक्षात्कार कराया जाएगा। देख लीजिए यहाँ पे एक साक्षात्कार के लिए जो है आपको इसका जो है कार्यक्रम दिया गया है दिनांक 23 दिसंबर और 24 दिसंबर। ठीक है, पहली पाली 10 बजे से जो होती है अभ्यर्थियों की संख्या 45, दूसरी पाली जो है आपकी उसमें डेढ़ बजे से है, उसमें भी अभ्यर्थियों की संख्या 45 है, यानी कि दोनों दिन का सेम शेड्यूल है। पहली पाली जो है वो 10 बजे से, दूसरी पाली जो है डेढ़ बजे से, पैंतालीस पैंतालीस यानी एक दिन में 90 बच्चों का साक्षात्कार कराया जाएगा। तो दो दिन मिला करके आपके 180 बच्चे हो गए टोटल। ठीक है, और ये जो 180 बच्चे हैं वो शॉर्ट लिस्टिंग के बाद जो है ये सेलेक्ट किए गए हैं। चलिए, अब इसमें एक चीज़ और लिखो लिखा हुआ है कि उक्त पदों पर चयन हेतु साक्षात्कार के लिए आमंत्रित किए गए अभ्यर्थियों का श्रेणीवार कट ऑफ प्रतिशत निम्नवत है। ठीक है, इस पद के लिए जो साक्षात्कार के लिए आमंत्रित किए गए स्टूडेंट्स हैं उनका जो है एक लंबवत आरक्षण और क्षैतिज आरक्षण, मतलब कि जो कट ऑफ है वो दिया गया है। देख लो, अनारक्षित के लिए sixty two point five four, अनुसूचित जनजाति के लिए जो है 57.97, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए जो है 62.54। महिलाओं में देख लीजिए अपनी मूल श्रेणी में है भूतपूर्व सैनिक अपनी इसमें जो है अच्छा देख लो, भूतपूर्व सैनिक में जो है कोई भी आहार आवेदक उपलब्ध नहीं हुआ। विकलांग जन विकलांगजन के लिए जो है अपनी मूल श्रेणी में आच्छादित हैं। और एक भी इसमें ये भी देखो ऑप्शन दिया हुआ है चलन क्रिया संबंधी अशक्तता जिसके पास थी उनके लिए। ठीक है, चलिए, अब देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि प्रश्नगत साक्षात्कार हेतु अर्ह पाए गए समस्त अभ्यर्थियों को एतद द्वारा सूचित किया जाता है कि साक्षात्कार पत्र डाउनलोड करने से पूर्व उन्हें अपनी श्रेणी, ठीक है, जिस श्रेणी के आप हैं, सामान्य व अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए साठ रुपये, अनुसूचित जाति व अनुसूचित जनजाति हेतु बीस रुपये के अनुसार ऑनलाइन साक्षात्कार शुल्क जमा करना होगा, ठीक है। तो साक्षात्कार का जो आपका पत्र है वो डाउनलोड करने से पूर्व आपको जो है ये शुल्क जमा करना होगा, तभी आप साक्षात्कार का जो पत्र है वो डाउनलोड कर पाएंगे, ठीक है। और दिव्यांगजन श्रेणी के अभ्यर्थियों को कोई भी शुल्क नहीं देना होगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब इसके लिए करना क्या है, आपको आयोग की वेबसाइट पे जाना है U P triple S C dot G O V dot in पर। यहाँ पर आपको एग्जामिनेशन ऑब्लिक इंटरव्यू का एक सेगमेंट मिलेगा, वहाँ जा कर के डाउनलोड इंटरव्यू लेटर्स में डायरेक्ट रिक्रूटमेंट पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद से आपको एप्लीकेशन फ़ी का जो है एक ऑप्शन मिल जाएगा, एप्लीकेशन फ़ी पेमेंट मॉड्यूल, ठीक है। इसमें जो भी आपकी प्रविष्टियाँ मांगी गई होंगी उन्हें आप भर दीजिएगा, उसके बाद से शुल्क जमा करिएगा, उसके बाद से आपका साक्षात्कार पत्र डाउनलोड आप कर पाएंगे। तो ये आपको इतना करना होगा, ध्यान रखिएगा। चलिए, कोई क्वेरी होगा तो आप कमेंट कर सकते हैं, पूछ सकते हैं, आपको बताया जाएगा। अगला आपको इसमें कह रहा है कि साक्षात्कार से संबंधित समस्त अभ्यर्थियों को निर्देशित किया जाता है कि उनके द्वारा प्रस्तुत किए गए शैक्षिक अर्हता संबंधी अभिलेखों का मूल अभिलेखों से सत्यापन नहीं हो पाया है अभी, ठीक है, मतलब हुआ नहीं है, तो साक्षात्कार के समय गहनता से सभी मूल अभिलेखों का परीक्षण किया जाएगा। अतः साक्षात्कार में जो भी अभ्यर्थी वहाँ उपस्थित होंगे वो अपने सभी शैक्षिक अर्हता संबंधी अभिलेखों की मूल प्रति, ठीक है, और डाउनलोड किए गए साक्षात्कार पत्र के साथ निर्धारित तिथि और समय पर साक्षात्कार हेतु अपना वहाँ पे जो है उपस्थित हो जाए। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट यहाँ पे कह रहे हैं कि उक्त उक्त विज्ञापन के अंतर्गत प्रश्नगत पद हेतु आवेदन करने वाले व विज्ञापन में प्रकाशित वांछित अनिवार्य अर्हता व अनुभव धारित करने वाले विद्यार्थियों को ये सूचित किया जाता है कि विज्ञापन में प्रश्नगत पद हेतु प्रकाशित कट ऑफ तक या उससे उच्च प्रतिशत धारित करने वाले अभ्यर्थी जो साक्षात्कार की सूची में सम्मिलित नहीं है, वो दिनांक 20 दिसंबर 2022 की साय पाँच बजे तक UP triple S C pickup भवन पंचम तल स्थित केंद्रीय प्राप्ति व प्रेषण अनुभाग में अपना प्रत्यावेदन विज्ञापन में प्रकाशित वांछित अनिवार्य अर्हता व अनुभव संबंधी समस्त अभिलेखों की छायाप्रति सहित उपलब्ध करा सकते हैं, ठीक है। अगर इसके इस अवधि के बाद अगर आप ऐसा जो है कोई भी प्रत्यावेदन देते हैं तो उस पर विचार नहीं किया जाएगा, तो ध्यान रखिएगा अगर आप कट ऑफ मैच कर रहा है तो आप 20 दिसंबर की साय पाँच बजे तक जा कर के अपना प्रत्यावेदन वहाँ पर दे दें, ठीक है। और जो फिर अर्ह पाए जाएंगे अभ्यर्थी, उनका साक्षात्कार जो है आयोग के अनुमोदन के उपरांत 24 दिसंबर 2022 की द्वितीय पाली में आयोजित किया जाएगा। इन्होंने डिक्लेयर कर दिया है कि जो लोग अर्ह पाए जाएंगे बाद में उनका जो है द्वितीय पाली में 24 तारीख को जो है साक्षात्कार आयोजित करा दिया जाएगा, ठीक है। और इसके पश्चात कोई भी अवसर नहीं दिया जाएगा। तो ये एक नोटिस है, आप देख सकते हैं सचिव सर का साइन है यहाँ पे, अवनीश सक्सेना, ठीक है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट नोटिस है और मैंने आपको बता भी दिया है।
कि ये सीधी भर्ती सामान्य चयन 2016 ठीक है? तो ध्यान रखिएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा या फिर जो भी आपके जान पहचान में लोग हैं जिन्होंने इसका फॉर्म डाला होगा, उन लोगों को जो है इस बारे में जो है जानकारी ज़रूर से दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care and bye bye.